दोस्तों Google ने अपना नया software version Android O launch कर दिया है. Company ने officially एइलान कर दिया कि इसे Oreo नाम से जाना जाएगा. बता दी कि हर बार की तरह इस बार भी Google ने software के नाम को मीठी चीज़ पर रखने की परमपरा बरकरार रखी. इस नए iOS में कई नए features आए हैं, जिसमें दोगुना boot up, notification.audio quality जैसे features मौझूद है. दोस्तों इसकी feature की बात करें तो. 1. Notification. नए Android का सबसे बढ़िया feature है notification. जो बताएगा कौनसी notification नहीं है, जिसे आप swipe फी कर सकते हैं. इसके अलावा को notification को अलग-अलग category में रखता है. इससे user की screen पर notification बल्क में नहीं दिखाई देते. 2. Picture-in-picture mode. इसका दूसरा बढ़िया feature है. Picture-in-picture यानी pip. इस feature के जरिये users को वीडियो को minimize करने का option मिलेगा. साथ ही दूसरी app इस्तेमाल करते हुए भी देख पाएंगे. 3. App Shortcut. कमपनी ने ये feature Android Muga से ही शुरू कर दिया था. इसमें user अगर app को देर तक प्रेस करेंगे तो इसका screen पर इसका shortcut बन जाएगा. 4. Emoji. इसमें 60 नए emoji जोड़े गए हैं. इसके अलावा इसके library में भी बदलाव किया गया है. 5. New Setting Menu. इस नए iOS की setting को नया design दिया गया है. पहले जैसे इसमें slide करने का option था, उसे हटा कर इसका category में कर दिया गया है. 6. Smart Text Select. टेक्स्ट सेलेक्शन टूल को ढूढने के बजाए, Google ने Oreo में नया Smart Text Select का option रखा है. इसमें Google आपके address, phone number जैसी जानरकारियों को पहचान लेगा. जैसे आप किसी text को double tap करके copy करते हैं, तो Google इसकी पहचान करके activity suggest करेगा. 7. Safety Scan. Google Oreo में safety के लिए setting में अलग से option दिया गया है. इसमें Google Play Protect भी मौजूद है. 8. Wi-Fi. Connectivity को ध्यान में रखते हुए इसमें नया Wi-Fi Aware feature दिया गया है. इससे कई device बिना internet access के भी एक दूसरे से Wi-Fi के जरिये connect हो सकते हैं. 9. Battery. अमूमन जब हम देखते हैं कि कौन से apps phone की battery ज़्यादा यूज कर रही हैं, तो Google Play Service Edge दिखती है. हाला कि इससे यह मालूम नहीं चलता कि इसमें कौन से apps शामिल हैं. Oreo में users को battery consume करने वाली applications की detail information मिलेगी जिसे वो अपने हिसाब से set कर सकते हैं. 10. Change the app icon. अब user को app icon के लिए कोई theme डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा. Oreo में apps के लिए 4 तरह के option दिये हैं, जिसमें round, square, squircle और teardrop जैसी theme मौजूद होंगी. 11. Light night slider. इस नए software में आप अगर आप night light mode यूज कर रहे हैं, तो इसमें users अपने हिसाब से blue light filter adjust कर सकेंगे. 12. New quick setting. इसमें quick setting tie users के phone के icon को अलग लुग देगा. 13. Smooth notification. इसमें notification को smooth करने का भी option दिया गया है. इसमें users notifications को 15 minute 30 minute smooth कर सकेंगे. 14. Third party calling. इससे users third party calling apps को भी access कर पाएंगे. 15. Audio quality. Sound effect को दमदार बनाए रखने के लिए इसमें high quality audio codex दिये गए हैं, जो गजब का output देते हैं. इसके अलावा इसमें audio नाम की अलग से application भी दी गई है. दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और महत्मा जी ग्यान चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले.